Hii friends, welcome और welcome back to my channel Neha's kitchen. आज का वीडियो बहुत ही सिंपल होने वाला है। ये एक cake decoration वीडियो है। तो मैंने यहाँ पे Chocolate Cake Sponge ले लिया है। अगर आपको ये Chocolate Cake Sponge बनाना सीखना है तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी या आई बटन में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। तो सिंपली मैंने केक को थ्री पीसेस में कट कर लिया है। तो मैंने यहाँ पे केक कटिंग का जो नाइफ़ आता है उससे कट किया है ताकि ईज़िली कट हो जाए। तो आपको पहले इसके साइड्स में मार्क कर लेना है और धीरे धीरे अंदर की तरफ ले जाते हुए इसे कट कर लेना है। तो ऐसे घुमाते घुमाते इसको पहले साइड में मार्क कर लीजिए और फिर धीरे धीरे अंदर लेके चल जाइए, तो ईज़िली बराबर कट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे तीन पीसेस में कट कर लिया है और मैंने एक लेयर रखा था उसमें थोड़ा सा क्रीम लगाया था, फिर दूसरा लेयर रखा था उसमें क्रीम लगाया था। ऐसे करके मैंने तीनों लेयर को कवर कर लिया है। अब मैंने साइड्स में भी कवर कर लिया है। तो आपको थोड़ा थोड़ा क्रीम लेके इसको स्प्रेड करते जाना है हर तरफ इवनली। तो यहाँ पे पहले मैंने बेस वाइट रखा है, उसके बाद मैं इसके ऊपर इसको ओम्ब्रे इफेक्ट दूंगी। तो मैं वहाँ पे टू कलर्स का यूज़ करूँगी। तो पहले मैं वाइट से इसको कोट कर लेती हूँ अच्छे से, ताकि हमारा बेस ना दिखे, अच्छे से कवर हो जाए। आपको इवनली हर जगह में इसमें क्रीम डालते हुए इसको कवर कर लेना है। तो बहुत ही इजी है ये करना, अगर आप प्रैक्टिस करोगे एक दो बार तो बहुत ही ईजिली आपसे हो जाएगा। और मैंने क्रीम व्हिप करने का भी वीडियो पहले डाला हुआ है, आपको अगर देखना है कैसे क्रीम को प्रॉपरली व्हिप करते हैं तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को चेक कर लीजिएगा, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आपको स्पैचुला को जगह पर रखना है और अपने ये रोटेटिंग टेबल को, टर्न टेबल को टर्न करते जाना है। स्पैचुला को नहीं हिलाना है, स्पैचुला को एक ही जगह पर रखना है और टर्न टेबल को आपको रोटेट करते रहना है ताकि साइड में इवनली स्प्रेड हो जाए। देखिए अभी मुझे एकदम फिनिशिंग देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसके ऊपर मैं वापस ओम्ब्रे इफेक्ट दूंगी, तो उस, जब मैं वो करूँगी तो ये अपने आप अच्छे से इवनली स्प्रेड हो जाएगा। मैं बस एक बार के लिए इसको प्रॉपरली राउंड शेप में कवर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड कलर लिया है, आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हो। सिंपली मैंने क्रीम में मस्टर्ड कलर को मिक्स कर लिया था। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड कलर दो कलर को मिक्स करके बनाया है, एक येलो और एक चॉकलेट कलर को। तो मैंने दोनों को मिक्स किया तो मेरा ये कलर आ गया है। थोड़ा थोड़ा करके हर जगह लगा लेना है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं लगाना है। उसके बाद मैं इसमें ग्रीन कलर का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे दो कलर का यूज़ किया है, आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा भी कर सकते हो, पर मैंने दोनों कलर का शेड लाइट एंड डार्क रखा है ताकि इफेक्ट अच्छा आए। अगर आप दोनों ही डार्क कलर यूज़ करोगे तो इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं आएगा, तो इसलिए मैंने एक कलर को डार्क रखा है, एक कलर को लाइट रखा है। आप कलर अपने चॉइस के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो। आप सिंपली स्पैचुला के हेल्प से इसको स्प्रेड कर लेना है।
और ऊपर की तरफ भी ऐसे ही स्प्रेड कर लेना है। और आपको लगे कि कहीं पे क्रीम कम है या कलर नहीं आया है तो आपको जो कलर डालना है वो ले लीजिए और वहाँ पे स्प्रेड कर लीजिए। बहुत ही ईजी है ये स्टेप को करना और ये इफेक्ट काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसमें कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। तो मुझे मस्टर्ड कलर ज़्यादा दिख रहा था तो मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर लेके उसको भी कहीं कहीं स्प्रेड कर लिया है। तो आप चाहे तो इसको प्लेन भी रख सकते हो या फिर वो कॉम्ब वाला जो डिज़ाइन होता है वो भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कॉम्ब वाला साइड को रख लिया है स्क्रेपर को और उससे स्क्रैप कर रही हूँ ताकि थोड़ा सा लाइन लाइन वाला डिज़ाइन आ जाए। तो देखिए डिज़ाइन हो गया है। उसको यूज़ करना भी काफ़ी ईजी है, बस आपको एक तरफ रखना है और टर्न टेबल को रोटेट करते रहना है। बहुत ही ईजिली उसका डिज़ाइन आ जाएगा। और ऊपर की तरफ थोड़ा थोड़ा अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं इवनली। तो देखिए ये ऑलमोस्ट हो चुका है। अब हम नीचे बोर्ड को थोड़ा क्लीन कर लेंगे और आगे मैं इस पर थोड़ा सा डेकोरेट करूँगी, ज़्यादा डेकोरेशन नहीं करूँगी क्योंकि मैं इसमें स्टिकर का यूज़ करूँगी। मैंने यहाँ पे एक्शन हीरो theme cake बनाया है क्योंकि एक लड़का का बर्थडे था तो उन्होंने मुझे theme cake बनाने के लिए बोला था, तो इसलिए मैंने ये theme cake बनाया है। तो मैंने यहाँ पे नोज़ल ले लिया है, यहाँ पे मैंने स्टार नोज़ल लिया है और पाइपिंग बैग में उसको डाल के उसमें क्रीम भर लिया था। मैंने यहाँ पे वाइट कलर यूज़ किया है ताकि अच्छे से इफेक्ट आए, इसमें क्लियरली दिखे। दूसरा कलर इसमें मैच नहीं हो रहा था इसलिए मैंने सिंपली वाइट ही रखा है। और ये डिज़ाइन बनाना काफ़ी ईजी है। सिंपली आपको अपने पाइपिंग बैग को होल्ड करना है और अप एंड थोड़ा सा ऊपर लेके जाके वापस पीछे की तरफ लेके जाना है, तो ये शेल सब अच्छे से बन जाएगा। तो ये एक्शन हीरो का स्टिकर मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, अगर आपको परचेज़ करना है तो आप चेक कर सकते हो। ये स्टिकर में काफ़ी टाइप्स के आते हैं, एडिबल भी आते हैं, नॉन एडिबल भी आते हैं, तो आपको जो पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने four to five action heroes के स्टिकर को यूज़ किया है। इसमें एट स्टिकर्स आते हैं अलग अलग, तो एक स्टिकर थ्री पेयर में आता है, तो टोटल ट्वेंटी फोर पीसेस आते हैं इसमें। तो आपको जो पसंद हो आप वो यूज़ कीजिए। और यहाँ बर्थडे केक था तो यहाँ पे मैंने बर्थडे का भी टैग लगा दिया है। तो ये रेडी हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर चैनल पे पहले बार आए हो और इस टाइप की वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.